हेलो प्रेंट्स कैसे हैं आप सब आज में बनाऊंगी कांची यह सरसो पौडर लिया हमने और लगबग यह पांच चमच सरसो पौडर है और यह थोड़ी हींग है हल्दी पौडर गुड़ हरी मिर्च और यह नमक है इसको भी हम इसमें डाल देंगे और पर डालेंगे यह ओईल मस्टर्ड ऑईल जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंट्स और अब इसमें डाल देंगे यह पानी थोड़ा डालेंगे काला नमक इसके बाद बनाएंगे वड़ा इसके लिए मैंने लिए हैं यह हरे मूंग साबुत मूंग है और इसको अच्छी तरह धो करके दो घंटे के लिए मैं भीगो दूँगी मूंग को हमने दो घंटे भीगो लिया है फ्रेंट्स और अब इसे मिक्सी में हम पीछ लेंगे और इसमें डालेंगे एक छोटी गांट अधरकी और दो हरी मिर्च दाल को हमने पीछ लिया है फ्रेंट्स जादा बारिक नहीं किया है थोड़ा सा इस टाइप से रखा है अब हम लेंगे थोड़ा सा सौप पॉडर थोड़ा हल्दी पॉडर और ये थोड़ा सा बेशन एक चमच और थोड़ा सा ले रेते हैं और थोड़ी लेंगे फ्रेंट्स हींग थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक दाल में और इसको बहुत अच्छी तरह हम फेट लेंगे ये मंस्टर टॉइल है अब इनको निकाल लेते हैं अब ये हलके गरम पानी में हम भीगो देंगे वड़ो को इसके बाद कांजी में डालेंगे खुब खटी हो गई है फ्रेंट्स ये कांजी डाल देंगे और इसमें डालेंगे सारे वड़े हम इसको इस टाइप से डाल देंगे और एक नए तरीके से सरफ करेंगे हम कांजी को इसका रसनी चोड़ेंगे रस गुल्ले का और इस टाइप से इसको इसमें डिप कर देंगे अब वड़े तो हमने भी होके रख दी है कांजी में लेकिन रस गुल्ले आपको डिप करके नहीं रख ने है रस गुल्ले तब ही डिप करके देने हैं जब आप सरफ करेंगे तो यह हो गई ना मजेदार कांजी तो खटी मिठी कांजी रस गुल्ला कांजी यह वीडियो अगर पसंद आए तो आप लाइक करिए शेयर करिए और प्लीस सब्सक्राइब कर लिजे थेंक यू प्रेंट्स